Hello friends, four of wands DIVINE TAROT में मैं अदिति सिंह आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हम करने वाले हैं आपके पर्सन की current feeling पे रीडिंग। ठीक इस वक्त जब आप ये रीडिंग देख रहे हैं, आपके पार्टनर की current feeling आपको लेकर के क्या है, तो स्टे ट्यून। रीडिंग स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर। tarot रीडिंग जो भी होती है एक वॉलेटाइल एनर्जी होती है जो कि टाइम के साथ साथ चेंज होती रहती है, तो कोई भी मेजर डिसीजन आपको सिर्फ tarot के बेसिस पे लेने की ज़रूरत नहीं है। अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना है, तो सिर्फ एक guidance के तौर पर देखना है। collective रीडिंग है तो इसमें बहुत सारे लोगों की एनर्जी पिक होगी, तो ज़रूरी नहीं सारे पॉइंट्स आपसे रेजोनेट करें, तो जितना रेजोनेट करता है उतना रखिए, बाकी को जाने दीजिए। timeless रीडिंग है, मेरी ऑलमोस्ट सभी रीडिंग timeless होती है, तो जब भी आपके सामने आएगी इसमें कोई ना कोई मैसेज आपके लिए ज़रूर होगा, तो मेरी कोई भी रीडिंग आप कभी भी देख सकते हो। अगर आप नए हैं, आपने हमें अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर कर रखा है तो thank you so much. Personal reading के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं, वहाँ पे नंबर है जिस पे आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल नहीं करना है, पिक नहीं होगी। और मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे जब फैमिली बड़ी हो जाएगी तो मैं शॉर्ट्स डालना स्टार्ट कर दूँगी। चलिए डीप ब्रीथ लीजिए, अपने डिवाइन जिस भी धर्म को आप मानते हैं उनसे प्रे करिए कि आपके सवालों के आपको सही जवाब मिले। इसके बाद अपने पर्सन जिसको भी ध्यान में रखकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं उनका चेहरा अपने माइंड में लाइए और उनका नाम दोहराते रहिए। चलिए प्लीज़ डिवाइन, प्लीज़ बाबा जी, हमारे जो भी व्यूअर्स हमें देख रहे हैं, ठीक इस वक्त जब हमारे व्यूअर्स ये रीडिंग देख रहे हैं, व्यूअर्स के पर्सन की current feeling हमारे व्यूअर्स को लेकर के क्या है, प्लीज़ बाबा जी फाइनल शफल। ठीक इस वक्त जब हमारे व्यूअर्स ये रीडिंग देख रहे हैं, व्यूअर्स के पर्सन की current feeling हमारे व्यूअर्स को लेकर के क्या है, प्लीज़ बताइए। प्लीज़ डिवाइन, हमारे जो भी ये क्विक अपडेट है, अगर आप डिटेल रीडिंग देखना चाहते हैं तो वो रात को 10 से 10:30 के बीच में आती है, आप उसे भी देख सकते हो। वो डिटेल रीडिंग होती है जिसमें हम बहुत देर तक करते हैं सब कुछ। प्लीज़ डिवाइन, हमारे जो भी व्यूअर्स हमें देख रहे हैं, हमारे व्यूअर्स उनके पर्सन के बीच में क्या चल रहा है, प्लीज़ बताइए। Please come back. Big happy changes, okay, कल जैसी ही एनर्जी है। कल की रीडिंग अगर आपने देखी है तो, और अगर नहीं देखी है तो देख लीजिए। प्लीज़ डिवाइन, हमारे जो भी व्यूअर्स हमें देख रहे हैं, प्लीज़ डिवाइन, हमारे जो भी व्यूअर्स हमें देख रहे हैं, हमारे व्यूअर्स के पर्सन और उनके रिगार्डिंग, हमारे व्यूअर्स के रिगार्डिंग, रिश्ते के रिगार्डिंग एक कार्ड दीजिए। I will take only one card. Please Baba ji, हमारे व्यूअर्स और उनके पर्सन के बीच रिश्ते के रिगार्डिंग एक कार्ड दीजिए।
दिख रहे हैं सारे कार्ड आपको? मैं यहाँ पे रखूँ, दिखेगा नहीं दिखेगा? चलिए ओके, सारे दिख रहे हैं। देखिए, अगर हम ज़ोडिएक साइन की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे है Cancer, Scorpio, Pisces, Gemini, Libra, Aquarius and Taurus, Virgo, Capricorn की एनर्जी है। कैंसर की एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यहाँ पे। uh, इसके अलावा एरीज, लियो, सेजिटेरियस की एनर्जी फिलहाल मिसिंग है, लेकिन सभी साइन के लिए है, ठीक है, सभी साइन के लिए है। अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट करती है तो रीडिंग आपके लिए है। यहाँ पे आ रहा है प्लीज़ कम बैक, ठीक है। इस वक्त जो सिचुएशन आपके पर्सन की चल रही है, आपको लेकर के जो उनकी फीलिंग है, आ, वो आ, प्यार करते हैं, डेफिनेटली आपसे प्यार करते हैं, लेकिन इस वक्त उनकी जो कंडीशन है वो खुद को बहुत लेफ्ट आउट और अकेला फील कर रहे हैं, ठीक है। हो सकता है वो बीमार हो या उनके घर में कोई बीमार हो सकता है, किसी का एक्सीडेंट हुआ हो या किसी तरीके की फाइनेंशियल क्राइसिस हुई हो, उनके घर में किसी तरीके की आर्थिक तंगी हो सकती है, जो भी है एक मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, ये चीज़ है। किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है, प्यार है लेकिन प्यार के साथ साथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं, ठीक है। वो आपको एक प्यार भरा कप देना चाहते हैं लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी है। या तो उनकी ज़िंदगी में और लोगों की जिम्मेदारियां हैं जो उन्हें उठानी है, उसके बाद वो प्यार के बारे में सोचेंगे, या फिर आपको ही प्यार भरा एक कप देना चाहते हैं तो उसे रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ देना चाहते हैं, ठीक है, ये चीज़ है। किंग ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है, थोड़े से गुस्से में हो सकते हैं, ईगो में हो सकते हैं या फिर पावर में आना चाहते हैं, ये चीज़ भी है, ठीक है। आ, पेज ऑफ पेंटिकल की एनर्जी है, कुछ लोगों के पर्सन की हो सकता है आप लोगों के बीच में एज गैप हो सकता है कुछ लोगों के लिए, ठीक है, कि आपके पर्सन जो हैं वो आ, कम एज के हो सकते हैं, आ, या हो सकता है कुछ लोगों के लिए ये है कि वो मैच्योर हैं, ठीक है, जिनकी एज काफ़ी फोर्टी प्लस हो सकती है, थर्टी प्लस फोर्टी प्लस हो सकती है, या कुछ लोगों की एज कम हो सकती है आपके पर्सन की, ठीक है, सबके लिए अलग अलग होगा। किंग भी है, पेज भी है। थ्री ऑफ सॉर्ड्स की कंडीशन है यहाँ पे। आपके पर्सन फिलहाल आपको खुद से हर्ट फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ में है, उन्हें ऐसा लग रहा है जैसे आपने उनका दिल तोड़ दिया है, ठीक है। इस तरीके की कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन आप लोगों के बीच में हो सकती है, आपके एंड से हो सकती है, आपके पर्सन के एंड से हो सकती है, जो भी है। आपके पर्सन को ऐसा लगता है आपने उन्हें अकेला छोड़ दिया, उनका दिल तोड़ दिया है, वो आपकी तरफ से किसी कम्युनिकेशन मैसेज का वेट कर रहे हैं, ठीक है। किसी तरीके के कोई, अगर उनका कोई बर्थडे है, कुछ इस तरीके का है, तो हो सकता है वो आपसे उम्मीद कर रहे हैं कि आप उन्हें बर्थडे पे कोई मैसेज करें या उनको कोई गिफ्ट दें, ठीक है, ये चीज़ है। या ये उनकी मर्जी भी हो सकती है कि अगर आपका कोई बर्थडे वगैरह आने वाला है या आ रहा है या कोई स्पेशल ओकेज़न, आप लोगों की मैरिज एनिवर्सरी या कुछ भी है, तो वो आपको, आपको कोई छोटा मोटा गिफ्ट दे सकते हैं, ये चीज़ है, ठीक है। कमिटमेंट जैसा अभी कुछ नहीं दे रहे हैं, ये जस्ट एक छोटू सा ऑफर होगा एक किसी तरीके का, ठीक है, जस्ट एक फ्रेंडशिप के तरीके से चीज़ों को कर सकते हैं, because प्यार है उनके दिल में ऑलरेडी, लेकिन वो अभी शो नहीं कर सकते आपको, ठीक है। The cancer chariot की एनर्जी है यहाँ पे, एक्शन लेना चाहते हैं आपके पर्सन, ठीक है, एक्शन लेना चाहते हैं, ये उनकी एनर्जी है। जस्टिस करना चाहते हैं, न्याय, लिब्रा की एनर्जी हो सकते हैं, तुला राशि हो सकती है आप या आपके पर्सन की।
न्याय करना चाहते हैं। अब ये दो रीज़न में, दो तरीके से हो सकता है, या तो उन्होंने, आपने उन्हें प्यार दिया है तो बहुत अनकंडीशनल लव अगर आपने दिया है तो आपके पर्सन आपको प्यार भरा कप आपको देना चाहते हैं, ये चीज़ है, ठीक है। किंग किंग, दो किंग की एनर्जी है, ठीक है। यहाँ पे आ, दूसरी तरफ उनकी एनर्जी क्या हो रही है, अगर आपने प्यार दिया है तो प्यार देना चाहते हैं, लेकिन अगर उन्हें आपने उनसे गुस्सा किया है या कुछ भी गलत किया है या बहुत डोमिनेटिंग रहे हो तो आपके पर्सन ईगो दिखा रहे हो तो आपके पर्सन भी आपको ईगो दिखाते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। जो भी कर रहे हैं बराबर करना है, ठीक है, किसी भी लिहाज से, ठीक है। प्यार है तो प्यार और अगर वॉर है तो वॉर, ठीक है, दोनों ही सक्सेस चाहिए उन्हें आपसे, ठीक है। अगेन क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी, मैंने वॉर कहा और क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स आ गई। उनकी ज़िंदगी में कोई कंट्रोलिंग हो सकता है या फिर ये आपकी खुद की एनर्जी हो सकती है, क्योंकि दिल टूटने की एनर्जी है। आप हो सकता है उनसे गुस्सा है, आपने बहुत एक हेल्दी बाउंड्री सेट करी हुई है उनके मतलब उनके लिए कि आप उनको, या हो सकता है वो बार बार इन एंड आउट करते थे, उनकी पेज वाली एनर्जी रहती थी जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा फेडअप हो गए थे। तो आपने क्या किया, एक हेल्दी बाउंड्री सेट कर दिया है इस, और इस वजह से वो क्या हो रहा है कि वो आपकी तरफ नहीं बढ़ पा रहे हैं, ठीक है। इसी वजह से वो बहुत हर्ट फील कर रहे हैं ये चीज़ें। उनको मालूम है कि अगर उनको आपके पास जाना है तो आपकी बार फाइनल डिसीजन लेके जाना पड़ेगा, अदरवाइज ऐसे नहीं जा सकते। फिलहाल वो आपके लिए एक फिजिकल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं, ट्रांसफ़र ले रहे हैं, कहीं ट्रैवल कर रहे हो, ये भी चीज़ है, आना चाहते हो, ये भी चीज़ है। अगर अलग अलग रहते हो आप, ठीक है, तो उस कंडीशन में क्लैरिटी देना चाहते हैं, जीतने की एनर्जी है फिलहाल, या फिर आपसे दूर भी जा सकते हैं, ये भी चीज़ है, ठीक है। क्लैरिटी या तो आपसे मांग रहे हैं या आपको देना चाहते हैं। अगर आपकी तरफ से उनको ये डाउट है कि आपने थर्ड पार्टी में डाला है तो उस कंडीशन में वो आपसे भी क्लैरिटी मांगते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ है। मूव ऑन की एनर्जी है, फिलहाल वो अपनी प्रॉब्लम से मूव ऑन करना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं उनकी ज़िंदगी में एक हैप्पीनेस आए, फुलफिलिंग ज़िंदगी वो जीना चाहते हैं आपके साथ, टेंशन नहीं चाहते हैं अपनी ज़िंदगी में, ये चीज़ है, ठीक है। आपकी तरफ से किसी मैसेज या कम्युनिकेशन का वेट कर रहे हैं, ये चीज़ है, लेकिन कंफ्यूज हैं अभी, ठीक है। उनके पास मल्टीपल ऑप्शंस हो सकते हैं, वो अभी आपका प्रपोजल नहीं ले सकते या अभी आपको प्रपोजल नहीं दे सकते। क्यों? क्योंकि उनकी ज़िंदगी में फाइनेंशियल्स की प्रॉब्लम है, ठीक है। वेटिंग एनर्जी है, थोड़ा सा वेट करना है उनको, ये चीज़ है। द डेविल की एनर्जी है, कुछ चीज़ों का वेट करना है, बहुत निगेटिव एनर्जी है, बहुत ज़्यादा आपके लिए फिजिकल अट्रैक्शन हो सकता है, गुस्सा हो सकता है उनके अंदर, आ, किसी तरीके का लस्टी बिहेवियर हो सकता है, कुछ उनके निगेटिव पैटर्न्स हो सकते हैं। हो सकता है वो स्मोकिंग करते हैं या फ्लर्ट करने की आदत हो सकती है, कुछ बैड एडिक्शन उनके अंदर हो सकते हैं। आपके लिए एडिक्शन है, मतलब वो भूलना चाहते हैं, आपको भूल नहीं सकते, आप उनकी लत बन गए हो एक तरीके से, हम ये भी कह सकते हैं, ठीक है। उनके फिजिकल अट्रैक्शन भी उनको आपसे बहुत ज़्यादा है, पॉजिटिव हो सकते हैं आपको लेकर के बहुत ज़्यादा, ठीक है, उनको ये चीज़ हो सकती है। बराबरी करनी है, चिढ़ है, जलन है, ये इस तरीके के भाव जो होते हैं डेविल की एनर्जी दिखाती है। कैप्रिकॉन हो सकते हैं आप या आपके पर्सन। एस ऑफ wands की एनर्जी है यहाँ पे, न्यू बिगिनिंग करना चाहते हैं। कभी कभी आपके पर्सन जब गुस्से में आते हैं ना, वेटिंग एनर्जी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आपके पर्सन क्या करते हैं, हो सकता है किसी और की तरफ भी अट्रैक्ट कर जाते हैं। उनकी ज़िंदगी में और भी कोई हो सकता है जहाँ वो चले जाते हैं। उनका यह है कि उनके पास ऑप्शन हो सकते हैं मल्टीपल, तो जब उन्हें आपसे फ्रस्ट्रेशन मिलता है, उनको लगता है कि आपने उन्हें अकेला छोड़ दिया है, तो गुस्से में जब उनके ऊपर डेविल वर्क करता है, या हो सकता है उनकी ज़िंदगी में उनके ऊपर क्वीन ऑफ सोर्ड्स उनकी मदर की एनर्जी हो सकती है, मदर मदर वाली आई नहीं तो अभी हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे। मतलब बेसिकली आपसे ही गुस्सा हो जाते हैं तो उनको ये लगता है कि आपसे मूव ऑन कर लेते हैं किसी और के पास, because उनके पास ऑप्शन है, तो वो ये सोचते हैं कि हम आपको छोड़ के आगे चले जाते हैं, क्यों ही हम आपके पीछे पड़े। बट कन्फ्यूज़न है क्योंकि फिर प्यार याद आता है, उन्हें लगता है कि नहीं वो आपसे प्यार करते हैं और आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। अगेन उनकी ज़िंदगी में वही किंग ऑफ पेंटिकल उनको बनना है, पैसे वाला बनना है, लड़ाई झगड़े हैं यहाँ पे, क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी भी है। आप मल्टीपल वुमेन है, आपके पर्सन की ज़िंदगी में ऑप्शन है आपके अलावा भी, ठीक है। हालांकि वो आपको आपको चाहते हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में वापस आ जाओ, ठीक है। आपने उनको बिल्कुल हेल्दी बाउंड्री सेट कर दिया है, आप उनको रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हो, वो चाह रहे हैं कि आप उनकी ज़िंदगी में वापस आ जाओ। बिग हैप्पी चेंजेस आप लोगों की ज़िंदगी में ज़रूर आने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे भी वही सेम चीज़ है, कॉन्फ्लिक्ट एंड डिफीट, आप दोनों के बीच में झगड़े चल रहे हैं, नो कॉन्टैक्ट हो सकता है आप लोगों के बीच में, मैक्सिमम लोगों के बीच में। अगर बातचीत हो भी रही है तो वो ना जैसी होगी। अगर आप बहुत अच्छे लवी डबी उसमें है, कंडीशन में है, तो फिर ये रीडिंग आपके लिए नहीं है, ठीक है। आज की रीडिंग उन्हीं के लिए है, या तो आप कम्प्लीटली ब्रेकअप आपका हो चुका है, आप नो नो कॉन्टैक्ट में हैं, बातचीत आपकी नहीं हो रही है, या फिर कंडीशन ये है कि आपके जो नो कॉन्टैक्ट है मैक्सिमम लोगों के लिए, 99% लोगों के लिए यहाँ पे नो कॉन्टैक्ट वालों के लिए ही रीडिंग है ये, ठीक है। 100% नो कॉन्टैक्ट वालों के लिए आप लोगों की बातचीत नहीं हो रही है। अगर आपकी बातचीत हो रही है, मतलब बातचीत इन सेंस हाय हेलो कभी हालचाल ले लेने को बातचीत नहीं कहते, मतलब वो लविंग रिलेशन आपका नहीं है फिलहाल, प्यार व्यार इमोशंस नहीं है, साइड में है, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट एंड डिफीट, आप दोनों ही शायद खुद को ऐसा फील कर रहे हो कि हार गए हो ज़िंदगी से, ठीक है। लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, सारे लोग ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे हैं, बस तुम नीचे जा रहे हो, ठीक है। आप हमारे व्यूअर्स हो, आपके पर्सन की भी सेम एनर्जी, उनको भी ऐसा लगता है। बट यहाँ पे ये भी जो चीज़ें हैं ना, इन चीज़ों की एंडिंग आएगी, आप लोगों की चीज़ें, ये चीज़ें ख़त्म होगी, जो भी सेपरेशन है आप लोगों का बहुत जल्दी एंड होगा ये। बिग हैप्पी चेंजेस आप लोगों की ज़िंदगी में आएंगे, फुलफिलमेंट ऑफ विशेज़ आपकी होने वाली है। तो कोशिश करिए कि वही सोचिए अपनी ज़िंदगी में जो आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि जो आपकी ज़िंदगी में आए, जो हो, उसी चीज़ को आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करें, ठीक है, क्योंकि वो चीज़ें ख़त्म हो रही हैं। अगर आप निगेटिव चीज़ों को अगर ज़्यादा मैनिफेस्ट करोगे तो हो सकता है वो निगेटिविटी ही आपके लाइफ में आ जाए। तो जो आप अपनी ज़िंदगी में डिज़ायर करते हो कि ये चीज़ आपकी ज़िंदगी में हो, बस उसी चीज़ को आप मैनिफेस्ट करिए, ठीक है। तो पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है, हील करो खुद को, पॉजिटिव मैनिफेस्ट करो। हम देख लेते हैं आपके पर्सन क्या मैसेज दे रहे हैं। Please divine give me one message for my viewers, I will take only one. Please divine, हमारे जो भी व्यूअर्स हमें देख रहे हैं, व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स को क्या मैसेज देना चाहते हैं? प्लीज़ बाबा जी, हमारे व्यूअर्स के पर्सन हमारे व्यूअर्स को क्या मैसेज देना चाहते हैं, प्लीज़ बताइए। I am not happy without you. आपके पर्सन आपके बगैर खुश नहीं है। तुम्हारे सिवा मेरी ज़िंदगी में कोई और कभी नहीं आएगा। I love you. आपके पर्सन आपको एश्योरिटी देते हैं कि आपके सिवाय उनकी ज़िंदगी में और कोई नहीं आएगा और वो आपसे प्यार करते हैं, ठीक है। वो आपके बगैर खुश नहीं है, हालांकि वो ऑप्शन ट्राई कर रहे हैं क्योंकि वो तकलीफ़ों से निजात पाना चाहते हैं इसलिए, ठीक है।
आ, लेकिन उनकी ख्वाहिश यही है कि वो पलट के फिर से आपको देखते हैं कि शायद आपकी तरफ से कोई कम्युनिकेशन या मैसेज आ जाए, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की रीडिंग। उम्मीद है आपसे रिजोनेट की होगी, guidance मिली होगी। अगर रिजोनेट की है, guidance मिली है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then bye, take care, stay positive, stay happy, love you all. Next reading आएगी रात को दस से साढ़े दस के बीच में।